नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। मैं स्वागत करता हूँ अपने YouTube channel BPSC demystified में। और कहानी अब तक ये थी कि हम लोग ने आपका स्लेव डायने क्या कहते हैं, स्लेव डायनेस्टी कवर कर लिया था, साथ ही साथ उसके हम लोग ने खिलजी डायनेस्टी भी कर लिया था, ठीक है ना। आज हमारा जो टॉपिक है वो है TUGHLAQ dynasty का। चलिए आइए बिना लेट किए बिना इसको स्टार्ट करते हैं Tughlaq dynasty. Among the general of Alauddin, among the general of Alauddin Ghiyasuddin Tughlaq और उसके क्या कहते थे गाजी मलिक, इसको क्या, इनको क्या किया गया, पहले, ये पहले रूलर बने किसके, TUGHLAQ dynasty के। इन्होंने इस्टेब्लिश क्या किया TUGHLAQ dynasty को। इनकी माँ जो थी, माता थी, वो हिंदू थी, जाट वुमेन, और फादर जो थे वो आ, वो थे कुराना तुर्क थे, जो स्लेव थे किसके, बलबन के। गियासुद्दीन तुगलक जो थे वो चीफ थे सेवरल इंपॉर्टेंट कैंपेन जो अलाउद्दीन खिलजी के रिजाइम में था, और उनको अपॉइंट किया गया क्या, गवर्नर ऑफ दीपालपुर। अलाउद्दीन खिलजी के रिजाइन में इनको ये क्या थे, ये एक इम्पॉर्टेंट क्या थे, चीफ थे, ठीक है ना। और इन, इनको अपॉइंट किया गया गवर्नर ऑफ दीपालपुर, ठीक है। इन्होंने फॉट ही फॉट ये जो लड़े किसके अगेंस्ट, मंगोल के against, drove them out of India 29 times, so he become the famous as Malik ul Ghazi, ठीक है ना। इन्होंने क्या किया, मंगोलों के खिलाफ काफ़ी क्या कहते हैं कैंपेन्स किए, जिसमें इन्होंने भारत से मंगोलों को 29 बार खदेड़ करके बाहर किया, इसीलिए इनको जो उपाधि दी गई उनको कहा गया मालिक उल गाजी, ठीक है। He took control of Delhi throne by defeating Khusro Shah on eighth of September 1320 AD and become Sultan. इन्होंने क्या किया, दिल्ली पे कन, अपना कंट्रोल कर पा लिया, किसको हरा के, खुसरो शाह को हरा करके 8 सितंबर 1320 एडी में, और उनको क्या वो बन गए, सुल्तान बन गए। He was known as the Ghazi Beg Tughlaq. इनको क्या कहा जाने लगा, इस इनको और भी क्या कहा जाता था, गाजी बेग तुगलक भी कहा जाता है या गाजी तुगलक भी कहा जाता था। Because of this successor were known as Tughlaq, क्योंकि इनके जो सक्सेसर थे उनको क्या कहा जाता था, तुगलक कहा जाता था। And his lineage was called Tughlaq dynasty, और उनका जो लीनेज था उसे क्या कहते थे, TUGHLAQ dynasty कहते थे। During the time of Ghiyasuddin Tughlaq, tax from the farmer started to be collected. Tughlaq dynasty, Tughlaq, Ghiyasuddin Tughlaq के समय में जो फार्मर से भी क्या हुआ, टैक्स लेने लगा, लिया, लेने जो कलेक्ट करने लगा गया वो था एक बटा पाँच या एक बटा तीन of the yield as earlier. जो उनकी पैदावार होती थी उससे एक बटा पाँच या एक बटा एक बटा पाँच से लेकर एक बटा तीन तक क्या होता था, टैक्स ले लिया जाता था। इन केस ऑफ फेमाइन, अगर कोई कहते हैं ना कि अकाल पड़ जाए तो लैंड टैक्स को क्या किया जाता था, वेव मतलब छोड़ दिया जाता था, कम कर दिया जाता था। टैक्स फ्री जागीर जो थे उनको किसको ग्रांट की गई थी, गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ को कहते हैं दी गई थी <clears throat> without giving any share in the revenue, लेकिन उनको किसी में शेयर रेवेन्यू में किसी में शेयर नहीं दिया जाता था। जो हार्श पनिशमेंट था अलाउद्दीन टाइम का, अलाउद्दीन के टाइम का, वो क्या किया गया, उसको ख़त्म कर दिया गया। But those who did not pay tax dishonest ones with the government money and thieves were severely punished. और लेकिन जैसे अलाउद्दीन खिलजी के टाइम में जो क्या कहते हैं आपको पनिशमेंट देने की, मतलब सज़ा देने की प्रथा जो थी वो बहुत ही कठिन थी, उसको क्या किया कर दी, कर दिया गया, एक हर एक तरीके से भंग कर दिया गया। और जो लेकिन जो टैक्स नहीं देता है, जो झूठ मतलब गलत तरीके से आचरण करता है, मतलब गलत तरीके से इंफॉर्मेशन देता है, या कोई भी गवर्नमेंट मनी को क्या होता है चुराता है, मतलब चोरी करता है, ठीक है ना, उसको भी क्या किया जाता है, पनिशमेंट था, पनिशमेंट दिया जाता, लेकिन अलाउद्दीन खिलजी के रिजाइम जैसा नहीं दिया जाता था। Among the among all the sultan of Delhi Sultanate, Muhammad bin Tughlaq 1325 से 1351 AD was the most learned and educated ruler. वो क्या थे, बहुत ही पढ़े लिखे और एजुकेटेड रूलर थे। He was well versed in many discipline including astronomy, mathematics and medicine, ठीक है ना। उनको क्या कहते हैं, उनकी जो रुचि थी वो किसमें थी, एस्ट्रोनॉमी में थी और मैथमेटिक्स और मेडिसिन तीनों में थी। मोहम्मद बिन तुगलक को ही ने एक नया डिपार्टमेंट बनाया था जिसे क्या कहते थे, एमबीटी ने क्या बनाया था, एक नया डिपार्टमेंट बनाया था, उसे कहते थे दीवान आमिर ए कोही। दीवान आमिर ए कोही ये किस लिए था, एडवांसमेंट ऑफ एग्रीकल्चर, एग्रीकल्चर के एडवांसमेंट के लिए। Main work of this department to provide more support to farmer, ठीक है ना, more support to farmer and bring more land under agriculture work, ठीक है ना। और वो चाहते थे कि क्या कहते हैं, ये क्या था कि सपोर्ट करता था फार्मर्स को और एग्रीकल्चर वर्क को क्या करना चाहते थे, ये सुदृढ़ करना चाहते थे। A long piece of land measuring about 60 square miles was chosen for it. A long piece of land measuring, ठीक है ना, आप समझ रहे होंगे 60 स्क्वायर माइल्स को क्या किया था, चूज किया जाता था। One of the one of the most important experiment of Muhammad bin Tughlaq was to move the capital of Daulatabad Devgiri from Delhi. जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट एक्सपेरिमेंट था मोहम्मद बिन तुगलक का वो क्या था, ये ये चाहते थे कि मूव, मतलब मूव करा, ये अपना कैपिटल को मूव किए कहाँ से, दौलताबाद देवगिरी से कहाँ पे, दिल्ली में। Doctor A K Nizami, according to doctor A K Nizami जो हिस्टोरियन थे, उन्होंने क्या कहा, सुल्तान कुतुबुद्दीन कुतुबुद्दीन मुबारक खिलजी नेम किया देवगिरी को एज कूदताबाद, और मोहम्मद बिन तुगलक ने इनका नाम, इसका नाम क्या कर दिया था, दौलताबाद। तो जो कुतुबुद्दीन मुबारक खिलजी जो थे उन्होंने देव, देवगिरी का नाम बदल करके क्या रख दिया था, कुतुबदाबाद, कुतुबाबाद, ठीक है ना, कुतुबाबाद। और, और चलते मोहम्मद बिन तुगलक ने इसका नाम बदल के क्या रख दिया था, दौलताबाद। अब देखते हैं क्या, Devgiri was also known as Quwwat Quwwat ul Islam. Devgiri को ही ये क्या कहते थे, कुवात उल इस्लाम लोग कहते थे। एमबीटी जो थे वो इंस्क्राइब्ड कराए थे एक सेंटेंस, किस पे, कॉइन पे, इस पे लिखा था अल सुल्तान जिल्ली अल्लाह। इसका मतलब क्या था, Sultan is a shadow of God, मतलब क्या कहते हैं, सुल्तान जो है वो क्या कहते हैं, भगवान की क्या है, परछाई है, ठीक है ना। God is the supporter of Sultan, भगवान जो है वो सपोर्टर हैं किसके, सुल्तान के। गोल, जो गोल्डन कॉइन था वो क्या कहते हैं, इशू किसके द्वारा किया गया, मोहम्मद बिन तुगलक के द्वारा द्वारा किया, क्या कहते हैं, इशू किया गया, और उसे दिनार कहा गया, किसके द्वारा, इब्न बतूता के द्वारा कहा गया कि इसे दिनार कहते हैं।
बरानी जो है वो डिस्क्राइब करते हैं फाइव मेजर पॉलिसीज़ ऑफ किसके, मोहम्मद बिन तुगलक के। वो कौन कौन से थे? इंक्रीज इन दोआब टैक्स, दोआब के टैक्स को क्या कर रहे थे, बढ़ाना। Making Devagiri a new capital, उन्होंने कहा issuing token currency, invasion on Khurasan और करचिल एक्सपेडिशन। ये थे बरानी के पांच मेजर पॉलिसीज़ किसके लिए, मोहम्मद तुगलक के लिए, ठीक है ना। इब्न बतूता जो थे वो 1333 से 1347 एडी तक थे। वह ये क्या एक अफ्रीकन ट्रेवलर थे, कहाँ से आए थे, मोरक्कन ओरिजिन से आए थे, ठीक है ना। ये कहाँ के थे, मोरक्कन ओरिजिन के थे। ये भारत आए किसके रीजन में, रिजाइन में, मोहम्मद बिन तुगलक के रिजाइन में आए थे 1325 से 1351 एडी के बीच में। मोहम्मद बिन तुगलक जो थे वो अपॉइंट किए काजी ऑफ दिल्ली, ठीक है ना। वो अब क्या बोलते हैं, मोहम्मद बिन तुगलक ने किसको, इब्न बतूता को काजी ऑफ दिल्ली क्या किया, अपॉइंट किया गया। लेकिन बाद में 1342 एडी में उन्हें भेज दिया गया China as a ambassador of Sultan, ठीक है ना। As a ambassador of Sultan Ibn Battuta को मोहम्मद बिन तुगलक ने चाइना भेज दिया। Ibn Battuta presented the details of his journey in his book Kitab il रही रिहला। किताब अल रहिला में ही क्या कहते हैं, इब्न बतूता ने प्रेजेंट किया है अपने जर्नी को, ठीक है ना, ठीक है ना, अपने जर्नी को उन्होंने बताया है। Detail of the postal system were known as the Ibn Battuta travelogue. और पोस्टल सिस्टम के बारे में जो है वो बता, क्या कहते हैं, उसे कहते थे इब्न बतूता ट्रेवलॉग कहते थे। एमबीटी जो पहली बार सुल्तान थे दिल्ली के, who use to participate in festival of Hindus, वो क्या कहते थे, ब-, क्या कहते हैं, हिंदुओं के भी फेस्टिवल में क्या करते थे, पार्टिसिपेट करते थे, मेनली ऑन होली, होली के समय में सबसे ज़्यादा करते थे। He also appointed non Turks and Indian Muslims to government post. उन्होंने ही नॉन तुर्क और इंडियन मुस्लिम्स को भी क्या किया, गवर्नमेंट, गवर्नमेंट पोस्ट पे क्या किया, अपॉइंट किया। Due to this Barani harshly criticised, Barani ने उनको हार्शली क्रिटिसाइज किया and called him as the gardener, weaver, barber, cook और एटसेट्रा, ठीक है ना। उनको हार्शली क्रिटिसाइज करते हुए और उनको क्या कहा कि वो क्या था, माली थे, वीवर भी थे, मतलब वो बार्बर मतलब गाल कहते हैं, बाल काटने वाले थे और क्या कहते हैं रसोईया भी थे, उनको ये कहा जाए, क्रिटिसाइज़ किया कहते हुए ये चीज़। मोहम्मद बिन तुगलक जो थे उनकी जो मृत्यु हुई, एमबीटी की जो मृत्यु हुई वो 20 मार्च 1351 को ही, और उनके, उनके डेथ पे बदायूं ने लिखा Sultan was freed from his people. Sultan जो है वो लोगों के से अब, अ, कहता है फ्री हो गए, ठीक है ना, मतलब मुक्त हो गए। And the people were freed from by their Sultan, और पीपल भी जो है वो अपने सुल्तान के द्वारा फ्री हो गए। Firoz Shah Tughlaq started some welfare programme. Firoz Shah जो तुगलक थे उन्होंने क्या किया, सब कुछ वेलफेयर प्रोग्राम भी स्टार्ट किया, ठीक है ना, for the benefit of common people, common people के बेनिफिट के लिए, ठीक है। After opening an office employ for the appointment of the individual, though investigating the qualification and merit of each individual and giving appointment to as the many people as possible, he tried to solve the problem of unemployment. मतलब लोगों के, लोगों को क्या करते थे, अपॉइंटमेंट कराते थे, एम्प्लॉयमेंट और क्या कहते हैं ऑफिस में एम्प्लॉयमेंट देते थे। हर इंडिविजुअल के क्वालिफिकेशन और मेरिट के हिसाब से उसे काम के लिए क्या होता था, काम दिया जाता था, ठीक है ना। ये उनका कहने का मतलब है। और वो चाहते थे कि जितनी भी प्रॉब्लम है अनएम्प्लॉयमेंट की क्या हो, वो सॉल्व हो जाए। फिरोज शाह तुगलक जो थे उन्होंने डिनोट डोनेट की property to the saints and religious people. Firoz Shah Tughlaq ने जो भी अपनी प्रॉपर्टी थी वो क्या की, डोनेट कर दी किसको, सेंट को, मतलब कि, जो, जो सेंट होते हैं, मतलब कि ऋषिज होते हैं, ऋषि मुनि होते हैं, उनको डोनेट कर दी। और साथ ही साथ उन्होंने इस्टेब्लिश क्या किया, उन्होंने क्या किया, साथ ही साथ ये रिलीजियस पीपल के लिए भी उन्होंने क्या हुआ दिया, ये सारी जितनी भी चीज़ें थी उन्होंने सारी चीज़ों को दिया। चलिए आगे देखते हैं। <coughs> सॉरी दोस्तों, ही हैड एस्टेब्लिश अ डिपार्टमेंट, उन्होंने ही फिरोज शाह तुगलक ने, फिरोज शाह, फिरोज शाह तुगलक ने डिपार्टमेंट क्या हुआ एस्टेब्लिश किया, जिसे कहते हैं दीवान खैरियत, खैरात, सॉरी खैरियत नहीं, खैरात, दीवान खैरात उन्होंने एस्टेब्लिश किया, जिसमें प्रोवाइड था क्या, financial assistance to the poor Muslim. Financial assistance किसे मिले, पुअर मुस्लिम को, ऑर्फन वुमेन को, ठीक है ना, और विडोज़ को, ठीक है ना। एंड अरेंज मैरिजेस, उन्होंने मैरिज को भी क्या हुआ अरेंज किया, for whom, for poor Muslim girls. Firoz Shah Tughlaq जो ये पहले इंडियन रूलर थे, उन्होंने हज को क्या हुआ वो स्टेट एक्सपेंडिचर में क्या हुआ काउंट करा दिया, ठीक है ना, ये स्टेट, स्टेट एक्सपेंडिचर है, और लोगों को कहा कि हज करने जाएं। ही इज ऑल्सो एस्टेब्लिश अ खैराती हॉस्पिटल, जिसे कहते थे दारुल सफ़ा, दारुल सफ़ा को भी क्या कहते हैं ये इस्टेब्लिश करा, जिसे कहते थे, अ, वेयर स्किल्ड हकीम वेयर एम्प्लॉयड, जो जहाँ पे स्किल्ड हकीम जो थे वो क्या थे, एम्प्लॉयड थे। फिरोज शाह तगल-, तुगलक जो थे was very fond for the of the slave, there were approximate, वो क्या कहते हैं बहुत ही क्या कहते हैं फैसिनेटिंग थे वो अपने क्या कहते हैं स्लेव्स को लेकर के, ठीक है ना, मतलब उनको स्लेव्स रखने का बहुत शौक था। देयर वेयर अप्रॉक्सीमेटली एक लाख अस्सी हज़ार slaves working under the Firoz Shah Tughlaq. सोचिए एक लाख अस्सी हज़ार केवल क्या थे फिरोज शाह, फिरोज शाह तुगलक के क्या थे, मतलब दास थे, स्लेव्स थे, ठीक है। इसके लिए एक सेपरेट डिपार्टमेंट रखा गया, दीवान ए बंदगान, ठीक है ना, was formed for caring of them. He established a public work department, public work department की उन्होंने, उन्होंने establish किया। It is called that Firoz built 300 new cities, Fatehabad, Hisar, Firoz, Firozpur, Jaunpur, Firozabad were a prominent town established by him. मतलब उन्होंने ऐसा कहा जाता है कि एफ एस टी जो थे फिरोज शाह तुगलक, वो 300 नए सिटीज़ का क्या किया, डेवलपमेंट किया, जिसमें क्या था फतेहाबाद, हिसार, फिरोजपुर, जौनपुर और फिरोजाबाद जो था वो प्रोमिनेंट स्टेब्लिश टाउन था उनके द्वारा। अकॉर्डिंग टू फरिश्ता, फरिश्ता के अकॉर्डिंग क्या था, फिरोज जो थे वो कंस्ट्रक्ट आए थे 40 मस्जिद को, 30 स्कूल को, 20 क्या कहते हैं महल को, 100 इंच को और 200 टाउन को, 100 हॉस्पिटल को, 5 मकबरा, 100 पब्लिक बाथरूम, 10 पिलर और 150 ब्रिज जो है, ये इतना सारा डेवलपमेंट जो किसके द्वारा किया गया था हमारा, ये जो किसके द्वारा बनाया गया था, फिरोज शाह तुगलक के द्वारा बनाया गया था।
His chief architect was Malik Ghazi, Ghazi Sahana. इनके जो चीफ आर्किटेक्ट थे वो कौन थे? मालिक घासी सहाना थे। The plan and proposal of each building were presented before Diwan Wazarat, Wazarat, ठीक है ना, with the expenditure estimate and only them the required money could could be release. जब कोई ज़रूरत पड़ता था प्लान के हिसाब से जो बिल्डिंग को प्रेजेंट करने के लिए वो या कुछ भी बनाने के लिए, तो उसके हिसाब से ही क्या होता था, रिलीज होता था। फिरोज शाह तुगलक के रिजाइन में become, Firoz Shah Tughlaq reign become famous for constructing the largest network of canal. Firoz Shah Tughlaq का जो रिजाइन था, मतलब समय था, उसमें क्या होता है, बहुत बड़े बड़े तरीके, बड़े बड़े कंस्ट्रक्शन होते हैं, जैसे कि लार्जेस्ट कैनाल के लिए बहुत फेमस था भारत में, ठीक है। टू फैसिलिटेट इरिगेशन, इरिगेशन मतलब सिंचाई के लिए फैसिलिटेट करना, ही कंस्ट्रक्टेड फाइव मेजर कैनाल, इन्होंने पाँच मेजर कैनाल बनाए। जो पहला कैनाल था वो डेढ़ सौ माइल लॉन्ग था, ठीक है ना, which took Yamuna river water to Hisar, जो कि पानी जो है वो यमुना रिवर का जो पानी है वो हिसार तक जाता था। The other was 96 mile long connected to Sutlej and Ghaghara, जो अगला था वो सतलज को घाघरा से क्या हुआ कनेक्ट करता था। और तीसरा कैनाल था from the hills of Sirmaur to Hansi, जो कहाँ से था, सिरमौर से हंसी तक था। जो चौथा कैनाल था वो क्या था, कहाँ से था, कहाँ से कहाँ तक था, वो घग्गर से फिरोजाबाद तक था। और पांचवा जो था वो यमुना रिवर से कहाँ तक था, फिरोजाबाद तक तक था। ये था, ही वॉज द फर्स्ट सुल्तान, ये पहला सुल्तान था कहाँ का, दिल्ली का, जो इम्पोज किया इरिगेशन टैक्स, जिसे कहते थे हक के शराब। हक के शराब जो था एक इरिगेशन टैक्स था, जिसके दो, किसके द्वारा लगाया था, एफ एस टी के द्वारा लगाया था, फिरोज शाह तुगलक के द्वारा लगाया गया था। After getting the permission from the ulemas, ulemas के परमिशन के द्वारा, ठीक है। The farmer who used to use, who used to use the royal canals for irrigation has to give one by ten portion of their produce to the government. अगर जो मतलब किसान अब मतलब रॉयल कैनाल का यूज़ करते थे, वो एक बटा दस जो हिस्सा है अपने प्रोडक्शन का, वो क्या कहते हैं, गवर्नमेंट को देगी। जिजिया भी इम्पोज किया गया ऑन ब्राह्मण्स के ऊपर, ब्राह्मण के ऊपर जजिया भी लगाया गया फिरोज शाह तुगलक के द्वारा। It is noteworthy that by the time of Brahmins we are kept free from this tax. इस समय तक क्या था, उस समय तक क्या था, मतलब फिरोज शाह तुगलक से पहले जजिया नहीं लगाया जाता था, अब अब क्या हुआ, ब्राह्मण के ऊपर जजिया भी लगाना शुरू कर दिया गया। फिरोज शाह तुगलक ने प्लांट किया बारह सौ नए फ्रूट गार्डन्स नियर दिल्ली, ठीक है ना, ठीक है, आप समझ रहे होंगे। Due to this interest in horticulture and rehabilitated thirsty thirty old orchards of Alauddin period, ठीक है। He also made measure to improve the quality of fruits, उन्होंने जो क्वालिटी ऑफ फ्रूट को मेजर करने के लिए भी क्या कहते हैं, उसका भी बंदोबस्त बहुत अच्छे तरीके से किया। He also made measure to improve the quality of fruits in his orchard, मतलब अपने डिजाइन में। Two pillars स्तंभ of Ashoka were brought to Delhi from Meerut and Topra now in Ambala district by Firoz Shah Tughlaq. Firoz Shah Tughlaq के द्वारा ही दो अशोकियन पिलर्स को क्या हुआ, वो क्या हुआ, दिल्ली ले आया गया, एक मेरठ से और एक तोपारा से।
The Topara pillar Stambh was re-established near the palace and mosque of Firozabad. जो क्या कहते हैं, जो तोपारा पिलर जो था, स्तंभ था, उसको री इस्टेब्लिश करा गया पैलेस के पास, जो आ, मस्जिद फिरोजाबाद मस्जिद के पास, ठीक है। The pillar Stambh of Meerut was reinstalled near the current Bada Hindu Rao hospital of Delhi. बड़ा हिंदू राव हॉस्पिटल दिल्ली के पास क्या हुआ, उनको इस्टेब्लिश किया गया। Sultan Firoz Shah Tughlaq of Delhi was set up a translation department with aim to improve that understanding of each and other side among the people of both Hindu and Muslim communities. उन्होंने ट्रांसलेशन डिपार्टमेंट की भी क्या की, देखिए कितने अच्छे थे। सुल्तान फिरोज शाह तुगलक ने एक सेटअप किया ट्रांसलेशन डिपार्टमेंट को, जो वो हर पहलुओं को समझना चाहते थे, चाहे हिंदू या मुस्लिम के कम्युनिटीज़ के, ठीक है। He got some Sanskrit text translated into Persian also. उन्होंने कुछ संस्कृत टेक्स्ट को पर्शियन में भी क्या किया, बदल दिया। नसरुद्दीन मोहम्मद जो थे वो लास्ट रूलर थे कहाँ, TUGHLAQ dynasty के। ड्यूरिंग द ड्यूरिंग हिज उनके रिजाइम में कौन थे, ख्वाजा जहान थे। Had establish an independent state of Jaunpur. Khwaja Jahan ने इंडिपेंडेंट स्टेट बना लिया जौनपुर में। सूबेदार जो थे पंजाब के, उनको क्या कहते थे, Khizr Khan. Declared Subedar of Punjab Khizr Khan जो थे डिक्लेयर किए अपने आप को क्या, independence and try to capture Delhi. और वो चाहते थे कि दिल्ली को कैप्चर करना। Another son of Firoz Nusrat Shah challenge Nasiruddin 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 को क्या किया, चैलेंज किया। और रिजल्ट क्या हुआ, TUGHLAQ dynasty was divided into दो विभाग में क्या, मतलब दो हिस्सों में क्या हो गया, विभाजित हो गया। And both claimants ruled the shrunk kingdom of Delhi simultaneously, ठीक है ना। Nasiruddin stayed in Delhi and Nasrut Nusrat Shah in Firozabad. Nasiruddin कहाँ रहते थे, दिल्ली में, और नुसरत शाह कहाँ रहते थे आपका, फिरोजाबाद में। During the reign of Nasiruddin Muhammad, Timur the great Mongol general of Central Asia invaded India. तेरह सौ अंठानवे में एक मंगोल जनरल थे, क्या नाम था, तैमूर। उन्होंने क्या किया, भारत पर क्या किया, आक्रमण किया। This statement was famous <clears throat> with respect to Nasiruddin Muhammad. The Sultanate of Shahenshah extended from from Delhi to Palan. Timur invasion तेरह सौ अंठानवे destroyed both the Delhi Sultanate and the TUGHLAQ dynasty. उन्होंने क्या किया, जब तैमूर का आक्रमण हुआ भारत के ऊपर तो दिल्ली तो तो उसने दोनों ही सल्तनत को क्या किया, उखाड़ फेंका, दिल्ली सल्तनत और TUGHLAQ dynasty को। With the death of Nasiruddin Muhammad और Tughlaq, the TUGHLAQ dynasty ended in 1412 AD. The warlord of Delhi elected Daulat Khan as a Sultan of Delhi. जो वॉरलॉर्ड थे दिल्ली के, उन्होंने क्या किया, दौलत खान को क्या किया, सुल्तान बना दिया भारत का, सुल्तान बनेगा दिल्ली का चौदह सौ तेरह एडी में। But he was defeated by Khizr Khan. वो खिजर खान के द्वारा क्या हुआ, डिफीट हो गया। He was the Subedar of Lahore appointed by Timur. Timur ने ही उनको क्या किया था, लाहौर का अपॉइंट किया गया था।
सूबेदार लाहौर का अपॉइंट किसके द्वारा किया गया था? तैमूर के द्वारा। After the invasion of Timur in 1414 AD he took control of Delhi and he laid the foundation of new lineage. उनको क्या कहते थे? सैयद डायनेस्टी कहते थे। तो दोस्तों हमारा जो आपका, अ, TUGHLAQ dynasty है जिसमें हमारे बहुत प्रोमिनेंट रूलर जैसे कि फिरोज शाह तुगलक और <clears throat> मोहम्मद बिन तुगलक या फिरोज शाह तुगलक के बारे में हमने पढ़ा और किस तरीके से सैयद डायनेस्टी का अब, अ, नया आगाज़ होता है। तैमूर ने अपनी क्या बोलते हैं अपना जो तख्त है वहाँ पे अब क्या है भारत के, अ, भारत में गाड़ दिया है। अब देखते हैं अगले चैप्टर में कि किस तरीके से आगे ये कहानी बढ़ेगी। तब तक इसको करने से पहले हम इसके mcqs को देख लेते हैं, क्योंकि जितना पढ़ने में मज़ा आता है उसके उससे ज़्यादा अगर हम जो पढ़े हुए हैं उसको अप्लाई करने में मज़ा आता है कि mcq देखिए कैसे अब उसके सॉल्व होते हैं। चलिए आइए देखते हैं। Who among the following general of Alauddin Khilji ultimately become the first sultan of TUGHLAQ dynasty? वो कौन थे? गाजी मलिक, जिसे हम कहते थे मोहम्मद बिन तुगलक। गाजी मलिक जो थे वो फाउंडर किस डायनेस्टी के थे? वो किस डायनेस्टी के फाउंडर थे? TUGHLAQ dynasty के थे। During the reign of, of which of the following sultan of Delhi Hindu god and goddess were worshipped in royal places? वो थे, थे आपके, अ, आपके ये कौन थे? अ, कहाँ गया यार, ऊपर चला गया। हाँ, ये थे नसरुद्दीन खुसरो शाह थे, ठीक है ना। ये पूछा है किस रीजन में सुल्तान ऑफ दि-, सुल्तान of Delhi Hindu gods and goddess were worshipped in royal palaces? वो कौन था? नसरुद्दीन खुसरो के समय में। क्योंकि देखिए खुसरो खान जो थे वो सुल्तान बन गए दिल्ली के सुल्तानेट, एंड किसको किल कर, मतलब किसको मार करके, लास्ट खिलजी रूलर मुबारक शाह को 1320 एडी में। He was a Hindu convert and remain sultan for 2 month only. Hindu god and goddess were worshipped in royal places during his reign. Question number 4 पूछता है the sultan of which dynasty ruled the country for longest period? वो कौन था? TUGHLAQ dynasty सबसे ज़्यादा लंबे समय तक राज की। The most learned ruler of Delhi Sultanate who was well versed of various branches of learning including astronomy, mathematics and math, uh, mathematics, uh, medicine, वो कौन थे आपके? मोहम्मद बिन तुगलक थे। क्वेश्चन नंबर 6 कहता है कौन से सुल्तान थे इंट्रोड्यूस किए दीवान अमीर कोही? वो किसने किया? मोहम्मद बिन तुगलक ने किया। क्वेश्चन नंबर 7 कहता है क्या who among the following rulers establish Diwan Amir Kohi? वो किसने किया था? आपका मोहम्मद बिन तुगलक ने किया था। The department of Diwan Kohi deal with which of the following? वो किससे था? एग्रीकल्चर से रिलेटेड था, क्योंकि एग्रीकल्चर को क्या करना था चाहते थे, चाहते थे वो और सुदृढ़ करना चाहते थे। क्वेश्चन नंबर 9 कहता है कि which sultan of Delhi was established a separate agriculture development? किसने कराया था ये? मोहम्मद बिन तुगलक ने कराया था। दीवान कोही जो था वो किससे रिलेटेड था? मोहम्मद बिन तुगलक से रिलेटेड था। मोहम्मद बिन तुगलक जो ट्रांसफर किए थे इस कैपिटल दिल्ली टू, वो कहाँ किए थे? दौलताबाद किए थे, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पे आ जाते हैं, the transfer of capital of Delhi to Daulatabad वो किसके द्वारा हुआ था? आपका मोहम्मद बिन तुगलक के द्वारा, क्या होता है, मोहम्मद बिन तुगलक के द्वारा हुआ था। क्वेश्चन नंबर थर्टीन कहता है पहली बार टोकन करेंसी जो इंट्रोड्यूस किया गया था भारत में किसके द्वारा किया गया था? मोहम्मद बिन तुगलक के द्वारा किया था। कौन जो था पहला सुल्तान जो इंट्रोड्यूस किया टोकन करेंसी भारत में, वो कौन था? मोहम्मद बिन तुगलक थे। कुछ असर्शन रीजन है, मोहम्मद बिन तुगलक जो थे वो इशू किए थे गोल्ड कॉइन जिसे कहते थे दिनार, किसके द्वारा? इब्न बतूता के द्वारा, एकदम सही है। मोहम्मद बिन तुगलक जो थे वो चाहते थे क्या, issue token currency in gold coins to promote trade with western Asian and North African countries, ठीक है ना। तो ऐसा क्या हुआ, ऐसा वो चाहते थे, ठीक है ना, कि लेकिन ये क्या बोलते हैं इनका जो चाह, ये मतलब कि कहने का मतलब असर्शन जो हमारा है, मोहम्मद बिन तुगलक जो है इशू किए न्यू कॉइन वो एकदम चाहते थे। अब क्या ये कह रहा है मोहम्मद बिन तुगलक जो थे वो चाहते थे क्या कि इशू करें टोकन करेंसी किस लिए, gold coin to promote trade in western Asian and North African country, ऐसा हमने कहीं पढ़ा नहीं है, तो ये ऑप्शन नंबर आर क्या होगा, गलत हो जाएगा। तो इसी हिसाब से ये जो सी ऑप्शन क्या है वो सही हो जाएगा। एक असर्शन रीजन का क्वेश्चन और, स्कीम जो था टोकन करेंसी का था मोहम्मद बिन तुगलक का, वो प्रूफ किया अनसक्सेसफुल, अनसक्सेसफुल था, वो क्या था, हाँ एकदम सही बात है, अनसक्सेसफुल था, ठीक है। मोहम्मद बिन तुगलक क्या था, did not have the proper control over the currency, currency issue, एकदम सही बात है, वो करेंसी इशू पे क्या था, वो नहीं था, इसलिए ये दोनों क्या होते हैं एक दूसरे पे सपोर्ट करते हैं, तो ए ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, इब्न बतूता जो है वो एक मॉरिश ट्रेवलर थे जो भारत आए थे, किसके रिजाम में आए थे, वो आए थे मोहम्मद बिन तुगलक के रिजाम में आए थे। क्वेश्चन नंबर एटीन कहता है मेडिवल ट्रेवलर जो राइटर हैं इब्न बतूता, वो बिलोंग करते हैं किस कंट्री से, वो करते हैं आपके मोरक्को से बिलोंग करते हैं। इब्न बतूता जो थे भारत आए, किसके रिजाम में आए थे, वो आते मोहम्मद बिन तुगलक के। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी कहता है who among the following given a detailed description among the postal system obtaining during the sultanate period, वो कौन थे आपका इब्न बतूता, ठीक है, उन्होंने लिखा था अपनी किताब किताबुल रहेला में, ठीक है ना। अब ये क्या है, who was the, who was the first sultan of Delhi to participate in the public celebration to Holi, वो कौन, कौन था, मोहम्मद बिन तुगलक थे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू कहता है on the death of which Muslim ruler historian said the king was freed from the people and people are free from their king, Mohammad bin Tughlaq. Question number twenty three, the king was freed from the people and they are free from the, अभी हमने ऊपर देखा है वो मोहम्मद बिन तुगलक थे। Which of the following was the sultan provided employment to the unemployed, वो कौन थे आपके फिरोज शाह तुगलक थे, वो चाहते थे कि सबको एम्प्लॉयमेंट मिले। Who among the following the Sultan of Delhi establish the employment exchange to help in unemployed, वो थे आपके ना फिरोज शाह तुगलक थे। The Sultan of Delhi who was very concerned about the charity and alms and establish a department called Diwan Khairiyat, वो कौन थे आपके फिरोज शाह तुगलक थे।
सत्ताईसवां क्वेश्चन पूछता है कौन सा सुल्तान थे जो उन्हें लिखा number of slaves in his court, वो बहुत चाहते थे कि उनके पास क्या कहते हैं स्लेव्स ज़्यादा नहीं, हमने बताया था आपको कौन, फिरोज शाह तुगलक थे वो। ये इंडियन रूलर के रेफरेंस में पूछा गया ये सवाल है कि, अ, जिसमें से करेक्ट स्टेटमेंट क्या है ये बताइए। अलाउद्दीन जो थे वो पहले सेपरेट किया अर्ज डिपार्टमेंट नहीं। बलबन जो इंट्रोड्यूस किया branding system of horse in military, ये भी क्या नहीं। मोहम्मद बिन तुगलक थे वो सक्सीड किए इन ये किसके ये सब किए, लेकिन इन, ये, ये सारी चीज़ें सही है, मतलब मैं गलत कहने का मतलब है ये सिर्फ इंडियन रूलर के कॉन्टेक्स्ट में पूछ रहा है, ठीक है ना, इसलिए मैं पूछ, बोल रहा हूँ ये गलत है। मोहम्मद बिन तुगलक जो थे वो succeed by his uncle to the military नहीं। फिरोज शाह तुगलक ने सेपरेट डिपार्टमेंट किया स्लेव्स के लिए, एकदम क्या है ये एकदम सही है। क्वेश्चन नंबर 29 कहता है क्या public work department primarily establish by, वो किसके द्वारा किया गया, बलबन के, क्या कहते हैं फिरोज शाह तुगलक के द्वारा कराया गया, बलबन के द्वारा गलती से मैंने लगा दिया। क्वेश्चन नंबर 30 कहता है क्या the Sultan of Delhi is reputed to have build the biggest network of canals in India was, वो कौन थे आपके, फिरोज शाह तुगलक थे। कौन से दिल्ली सुल्तान थे जिन्होंने मैक्सिमम नंबर ऑफ कैनाल बनाए, वो कौन थे, फिरोज शाह तुगलक थे आपके। चलिए क्वेश्चन नंबर 32 कहता है with reference to digging canals of enriching agriculture who among the following is given the credit to being the first ruler of fourteen century, वो थे गियासुद्दीन तुगलक थे। Who was the first sultan of Delhi to have levied Haq e Sharab, Haq e Sharab और इरिगेशन टैक्स, वो कौन थे, फिरोज शाह तुगलक थे, F S T. Question number 34 कहता है कौन सुल्तान थे दिल्ली के जिन्होंने जिजिया लगाया था ब्राह्मण के, ब्राह्मण के ऊपर, वो फिरोज शाह तुगलक थे। पैंतीसवां क्वेश्चन पूछ रहा है कौन से सुल्तान थे दिल्ली के जो इंट्रोड्यूस किया measure to improving the quality of fruits, वो फिरोज शाह तुगलक थे। Who brought two Ashoka pillar to Delhi from Topara and Meerut, वो कौन थे, फिरोज शाह तुगलक थे। क्वेश्चन नंबर 37 पूछता है which sultan of Delhi brought Ashokan pillar to Delhi, वो कौन थे, फिरोज शाह तुगलक थे। कौन सुल्तान थे जो दिल्ली के स्टेब्लिश किए translation of department to both community understand करना चाहते थे दोनों के आइडियाज़ को, वो कौन, कौन थे आपके, फिरोज शाह तुगलक थे। क्वेश्चन नंबर 39 जो पहले इंडियन रूलर थे जिन्हें हज पिलग्रिमेज के लिए स्टेट एक्सचेंज एक्सचेकर कराया, वो कौन थे, फिरोज शाह तुगलक थे। What was Darul Shifa establish by Firoz Shah Tughlaq, ये क्या था, एक फ्री हॉस्पिटल था। वो लास्ट रूलर बताइए जो TUGHLAQ dynasty का जो दिल्ली सल्तनत में हुआ, वो थे आपके नसरुद्दीन मोहम्मद थे, ठीक है ना। उसके बाद हमारी सैयद डायनेस्टी की नींव रख दी गई उनको मार के, ठीक है ना। दिल्ली सल्तनत को आ, क्या कहते हैं पूरी तरीके से ध्वस्त कर दिया गया तैमूर के द्वारा, तैमूर लंग के द्वारा, और फिर उसके बाद और लो क्या कहते हैं TUGHLAQ dynasty को भी क्या किया, ख़त्म कर दिया गया जड़ से। किसके रिजाइम में तैमूर ने इन्वेट किया क्या कहते हैं भारत पे, तो फिरोज शाह तुगलक के समय में तो नहीं किया, वो किसके क्या कहते हैं नसरुद्दीन मोहम्मद के समय में किया था, मैं आपको बता चुका हूँ पहले ही। क्वेश्चन नंबर 43 बोलता है in which in which year did Timur Lang attack India, वो कब किए थे, तेरह सौ अंठानवे एडी में। Which one of the following dynasty ruled over India after the invasion of Timur, वो कौन थे, सैयद डायनेस्टी था।
अब अरेंज करना है। रुकान उद्दीन, रुकान उद्दीन जो थे वो 1236 एडी में थे। मुबारक खान जो थे वो तेरह सोलह से तेरह सौ बीस एडी में थे। फिरोज शाह तुगलक थे वो तेरह सौ इक्यावन से तेरह सौ अट्ठासी एडी में थे और अलम शाह थे चौदह सौ पैंतालीस से चौदह सौ इक्यावन एडी में। उस हिसाब से ऑप्शन नंबर सी जो है अरेंजमेंट में हमारा सही होगा। Question number forty six, Ain ul Mulk Multani did not serve under which of the following ruler. वो किसके अंदर नहीं करना चाहते? वो थे इल्तुतमिश के। कौन से जो फॉल, जो कौन सा कुट है जो सही नहीं है? राणा हमीर जो थे वो मेवाड़ से रिलेटेड थे, एकदम सही है। राणा चुंडा जो थे, चुंदा जो थे वो मारवाड़ से रिलेटेड थे, एकदम सही है। मलिक राजा फरूकी थे वो खानदेश से थे, लेकिन मलक, मालिक सरवार ख्वाजा जहान जो थे वो जो थे मालवा से नहीं थे, इसलिए डी जो है ऑप्शन वो है क्या, वो सही नहीं है। ये कहाँ से थे? जौनपुर से थे। चलिए दोस्तों, हमारा जो था आपका TUGHLAQ dynasty जो था वो अब हो गया है ओवर, ठीक है ना। अब हमारा अगला पार्ट जो है वो है lodhi dynasty का। अब हम उसको lodhi dynasty को अब हम क्या करेंगे, एक सिरे से कवर करेंगे। चलिए आइए बिना फर्दर डिले किए भी lodhi dynasty पे हम चलते हैं, ठीक है। और दोस्तों एग्ज़ाम हमारा क्या है, पास आ रहा है, प्लीज़ अपने एफर्ट्स को प्लीज़ लगाइए, अब इधर से उधर भटकने की ज़रूरत नहीं है, अपने तरफ अपने आप को पूरे तरीके से क्या है झोंक देने की ज़रूरत है। अपना पूरा टाइम क्या है पढ़ने में लगाइए। पढ़ने में लगाने का इन द सेंस ये नहीं होता है कि आप केवल 24 घंटे किताब लेके बैठे रहिए, लेकिन हाँ 24 घंटे उसके माहौल में रहिए, आप अकेले रहिए, किसी के साथ मत रहिए। आपको जाना है तो दोस्त यार ना खोजिए, आपको निकलना है अकेले निकल जाइए, कहीं जाना है टहल वहल के चले जाए शाम में या दोपहर में, मतलब कि सवेरे, तो मतलब आप, आप अकेले अपने टाइम को अपने साथ रहिए, ठीक है ना। दोस्तों का समय फिर आएगा, एग्ज़ाम हो जाएगा, सेलेक्ट हो जाएंगे, फिर वो दोस्त मिल जाएंगे, लेकिन अभी आप अपने टाइम को क्या करिए, प्रायोरिटाइज कीजिए और उसी तरीके से क्या कीजिए, उसको एग्जीक्यूट कीजिए अपने प्लान को। चलिए स्टार्ट करते हैं lodhi dynasty के बारे में। lodhi dynasty जो एस्टेब्लिश हुआ है किसके द्वारा किया गया, बहलोल लोदी के द्वारा किया चौदह सौ इक्यावन एडी में। ये थ्रोन पे कब बैठे दिल्ली में, as a Bahlul Shah Ghazi and got Khutba proclaimed by in his name, ठीक है ना। वो क्या कहते हैं दिल्ली के तख्त पे बैठे एज ए बहलूल शाह गाजी के नाम से, और वो खुतबा जो है प्रोक्लेम किए अपने नाम के साथ, ठीक है। His important victory was over Jaunpur, इनका इंपॉर्टेंट क्या था विक्ट्री, वो जौनपुर के ऊपर था, ठीक है ना, बहलोल लोदी का। Bahlol Lodi did not treat Hindu with religious fanaticism. Bahlol Lodi वो ट्रीट नहीं करते थे हिंदू को, उनके अच्छे से ट्रीट नहीं करते थे हिंदूज को उनके रिलीजियस फैंटेसिज्म के साथ, ठीक है ना। There were many reputed Hindu Sardar in his court, ठीक है ना।
जैसे राय करण सिंह थे, राय प्रताप सिंह थे, न, न, राय नारा सिंह थे, राय त्रिलोकचंद्र थे, राय दा, दादू थे। ये सब क्या थे, इनके रेपुटेड हिंदू सरदार थे इनके कोर्ट में। ही इंट्रोड्यूस बहलूल, बहलूल कॉइन उन्होंने क्या किया, इंट्रोड्यूस किया, which was main means means of exchanger exchange prior to Akbar, ठीक है ना। बहलोल लोदी ने अपॉइंट किया तीन, अ, थर्ड सन निज़ाम खान को as his successor prior to his death, but some of the chief opposed him, ठीक है ना, because his mother Jaina Jaiband was the daughter of goldsmith. Some powerful warlord joined Nizam Khan and he sat on the throne of Sultan Sikandar Shah on July 17 of 1489 AD. He was the greatest ruler of Lodi dynasty. कौन था ये? सिक-, निज़ाम खान, ठीक है ना। Some of the pow-, powerful warlord joined Nizam Khan and he sat on the, जिसे कहते थे Sultan Sikandar Shah, as, as a Sultan Sikandar Shah on, uh, 17 July of 1489 AD। और उन्हें बहुत ही ग्रेट रूलर थे किसके, lodhi dynasty के। सिकंदर लोदी जो थे 1504 एडी में इस्टेब्लिश की एक नया सिटी जिसे कहते थे हम आगरा, जो यमुना नदी के पास था, ठीक है ना। To control the rulers of Rajasthan and made Agra as his capital. जो राजस्थान रूलर को क्या करना चाहते थे, कंट्रोल करना चाहते थे, ठीक है ना, और उसको आगरा को ही उन्होंने क्या किया, कैपिटल बनाया। सिकंदर शाह जो थे वो बहुत हार्ड वर्किंग थे, जेनरस एंड अनबायस्ड रूलर थे, वो बायसनेस नहीं था उनके अंदर। He tried for the improvement and advancement of agriculture and trade. ये सब क्या करना चाहते थे, करना चाहते थे आपके, अ, lodhi dynasty के सिकंदर शाह। उनका मेजरमेंट स्केल जो था लैंड का वो क्या था, गाजे सिकंदरी था। वो मेजरमेंट उनका लैंड स्केल जो था वो क्या था, गाजे सिकंदरी था, जो कि स्टार्ट हुआ इस समय में। उन्होंने ही फ्री मील पुअर को अरेंज कराने के लिए कहा। ही स्टॉप तजिया इन मुहर्रम, तजिया को इन्होंने रोक दिया क्या मुहर्रम में, और बैन कर दिया मुस्लिम वुमेन को to visit pirs and saint palaces of मज़ार। उन्होंने मुस्लिमों, अ, मुस्लिम औरतों को क्या किया, बैन कर दिया कि वो पीर्स और क्या कहते हैं स-, संत के जो कब उनका वो होता है मकबरा होता है, वहाँ पे वो मज़ार पे वो नहीं जा सकती हैं। During his reign a list was made of qualified and skilled person and was presented every 6 month before him, ठीक है ना। क्वालिफाइड और स्किल्ड पर्सन का जो आदमी थे, जितने भी क्वालिफाइड और स्किल्ड पर्सन आदमी थे, हर 6 महीने पे उनके पास क्या किया जाता था, प्रपोज किया जाता था, उनको बताया जाता था, उनके पास भेजा जाता था। He was an educated and learned person. वो क्या थे, पढ़े लिखे और लर्नेड पर्सन थे। इन्होंने ऑर्डर किया Ayurvedic treatise to be translated into Persian and named it फरग-, फरंगी सिकंदरी। उनको फिरंगी सिकंदरी भी के नाम से भी क्या किया था, ट्रांसलेट किया गया। उन्होंने आयुर्वेदिक ट्रेटाइज को भी क्या किया, ट्रांसलेट कर दिया पर्शियन में और नाम रखा उसका फरंगी सिकंदरी।
लज्जत सिकंदर शाही जो था एक मास्टरपीस था किसका, सिंगिंग का, was compose during his regime, ठीक है ना, रीजन। लज्जत ए सिकंदर शाही एक मास्टरपीस था, क्या था, सिंगिंग का, जो कंपोज किया गया इनके रिजाइम में। सिकंदर लोदी जो थे वो very fond of hearing shehnai, शहनाई के बहुत शौकीन थे, मतलब आवाज़ सुनने के, शहनाई बजाने के नहीं, शहनाई की धुन सुनने के लिए बहुत ही शौकीन थे। He use to write poems under the nickname of गुलुर, गुलुरखी। वो क्या कहते हैं, पोएम्स लिखते थे, किस निक नेम किसके, गुलरुखी के निक नेम में उन्होंने क्या कहते हैं पोएम्स लिखना स्टार्ट कर दिया। सुकंद, सुल्तान सिकंदर ने अबॉलिश कर दिया ज़कात, प्रॉपर्टी टैक्स ऑन ग्रेन, ठीक है ना, ज़कात को भी क्या किया, अबॉलिश कर दिया। There were a battle between Maharana Sanga and Ibrahim Lodi at Khatoli in 1518 AD. देखिए एक वहाँ पे एक बैटल होता है, एक बहुत फेमस युद्ध होता है और बहुत फेमस बैटल होता है, किसके बीच में, महाराणा सांगा और इब्राहिम लोदी के बीच में, खाटोली में 1518 एडी में। इब्राहिम लोदी जो थे was a defeated in this battle, और इब्राहिम लोदी क्या होते हैं इस बैटल में, क्या होते हैं, हार जाते हैं, ठीक है ना। पहला बैटल ऑफ पानीपत जो था वो बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में हुआ था 21 अप्रैल 1526 में, जहाँ पे इब्राहिम लोदी जो होता है वो हार जाता है और मारा जाता है बैटल फील्ड में। लेकिन नयामतुल्ला जो थे, beside Sultan Ibrahim no other sultan of India was killed in the battle field, केवल यही मारे जाते हैं और कोई मारा नहीं जाता है इस, इस बैटल फील्ड में। तो देखिए छोटा सा पार्ट था हमारा किसका, देखिए हमारा एक छोटा सा पार्ट था lodhi dynasty का, वो भी हम लोग ने क्या किया, कवर आउट कर लिया है। आइए चलिए इसके कुछ आंसर क्वेश्चंस को देख लेते हैं, फिर इसके बाद lodhi dynasty भी हमारा क्या हो जाएगा, समाप्त हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 1 कहता है क्या, who among the following sultanate ruler was of Afghan origin. Afghan origin का कौन था, वो था लोधी। lodhi dynasty 1451 से 1526 एडी में था। यह लास्ट रूलिंग फैमिली थी दिल्ली सल्तनत की भारत में, तो डायनेस्टी ऑफ अफगान ओरिजिन, ठीक है ना। बाबर ने इब्राहिम लोदी को क्या किया, हरा दिया पहले बैटल ऑफ पानीपत में, और यहाँ से lodhi dynasty की क्या हो जाती है, समाप्ति हो जाती है। क्वेश्चन नंबर 2 कहता है क्या, which of the following is the correct chronological order of Afghan ruler to the throne of Delhi. तो को-, कौन था वो, आइए देख लेते हैं ऑप्शन, इसके वाले एक्सप्लेनेशन को देखते हैं। बहलोल लोदी जो थे वो क्या थे, फाउंडर थे क्या lodhi dynasty के। तो correct chronological of Afghan ruler क्या था थ्रोन पे, पहले बहलोल खान थे, फिर उसके बाद 1451 से 1489 एडी, फिर सिकंदर शाह बने 1489 से पंद्रह सौ इकहत्तर, ए, सत्रह एडी, फिर इब्राहिम लोदी बने 1517 से 1526 एडी। और बैट प्रथम, प्रथम, अ, युद्ध जो होता है, अ, पानीपत का, उसमें क्या होता है, इब्राहिम लोदी क्या होते हैं, मारे जाते हैं बैटल फील्ड में, ठीक है। वहाँ से lodhi dynasty की क्या हो जाती है, समाप्ति हो जाती है। क्वेश्चन नंबर 3 को देखते हैं। To which Lodi sultan does give map relate and what town lies side marked A on the map represent. A जो है मैप में क्या रिप्रेजेंट करता है, ये जो है ये वाला रीजन, ठीक है, तो आप जानते हैं ये, ये वाला रीजन कहाँ का है, मतलब यूपी बिहार वाला रीजन है ये ज़्यादातर, यहाँ यूपी यहाँ पे बिहार। ठीक है, आइए देख लेते हैं ये क्या चीज़ है। यह मैप जो है रिलेट करता है extension of the kingdom Bahlol Lodi and place mark A is a Jaunpur. तो जौनपुर कहाँ पे है? यूपी में है, उत्तर प्रदेश में है। It was known as Shiraz of India during the period. उसे सिराज ऑफ इंडिया कहते थे भारत के, भारत में उस समय सिराज ऑफ इंडिया कहते थे किसको? जौनपुर को। तो बहलोल लोदी को, बहलोल लोदी का वो क्या था? जौनपुर था। किस बैटल में महाराणा सांगा ने हरा दिया किसको? इब्राहिम लोदी को। Battle of Khatoli, battle of Khatoli में लड़ाई जिसके क्या कहते हैं, युद्ध हुआ किसका? महाराणा सांगा का और इब्राहिम लोदी का 1518 एडी में। इब्राहिम लोदी को क्या होता है, हार जाते हैं बुरे तरीके से किससे? महाराणा सांगा से। क्वेश्चन नंबर फाइव पूछता है क्या, which of the following sultan founded town place now stand Agra? वो कौन थे आपके? सिकंदर लोदी थे। जो निज़ाम खान थे वो तीसरे सन थे किसके? बहलोल लोदी के। एसेंड किए थ्रोन को एज अ टिका, as a title of Sikandar Lodi on 17 जुलाई चौदह सौ नवासी, हम लोगों ने पढ़ा था। सिकंदर लोदी जो थे वो एक ग्रेटेस्ट रूलर थे तीनों लोधी रूलर्स में। ठीक है, सिकंदर लोदी क्या हुए, specially remember to the founding of city of Agra in 1504 to propose to control over the ruler of Rajasthan. इनका एडमिनिस्ट्रेशन क्या था? Noted for its efficient efficiency, roads were made safe and irrigational facilities यहाँ पे थी were provided for the benefit of peasantry. He made knowledge of Persian poetry. He used to write poems under the nickname of Gulrukhi. हम लोग ये पढ़ा था गुलरुखी के नाम से, निकनेम के अंदर लिखते थे ये poet poem. He was known to be the kind of generous ruler and cared of his subject. ठीक है ना, तो ऑप्शन नंबर उसी हिसाब से क्या है, सी डी हमारा सिकंदर लोदी सही है। किस मेडिवल सुल्तान ने क्रेडिट किया founding the city of Agra, making the city of sultan? वो क्या था? सिकंदर लोदी था। Who among the following composed the poem with the poem, uh, pen name Gulrukhi? वो कौन था आपका? सिकंदर लोदी थे। आठवां क्वेश्चन पूछता है आगरा सिटी किसके द्वारा फाउंड किया गया था? वो कोई नहीं थे, सिकंदर लोदी थे, और कोई नहीं, सिकंदर लोदी थे हमारे। क्वेश्चन नंबर नाइन बोलते थे किस रूलर ने फाउंड किया सिटी ऑफ आगरा? वो थे सिकंदर लोदी जी ने। क्वेश्चन नंबर टेन पूछता है क्या which of the following sultan is known for having abolish the tax on grain? वो कौन थे? सिकंदर लोदी थे। आइए देख लेते हैं क्या जो रूल था lodhi dynasty का वो persist till the coronation of Sikandar Lodi. ठीक है, he took, he took been, he took been interest in land revenue. ठीक है ना, management. He ordered his nobles to present details of their expenditure and cases of embezzlement. ठीक है ना, वेर सेवरली पनिश्ड। ठीक है ना, इन्होंने ही इंट्रोड्यूस किया गाज सिकंदरी फॉर मेजरमेंट ऑफ लैंड। ठीक है, for measurement of land which was later used by Sher Shah Suri and Akbar.
Several grain levies was abolished by him, ठीक है ना। वो जो वो जो ग्रेन्स के ऊपर टैक्स लगते थे उन्होंने किसने, किसके द्वारा उनको हटा दिया गया? सिकंदर लोदी के द्वारा ही हटाया गया। किसके ऑर्डर में, किस ऑर्डर में लिखा गया following dynasty rule in Delhi, किस ऑर्डर में सही है, मतलब कुछ आपको बताना है कि सबसे पहले कौन सा डायनेस्टी, फिर कौन सा डायनेस्टी, फिर कौन सा डायनेस्टी। असेंडिंग ऑर्डर सबसे पहले कौन आया, सबसे अंतिम में कौन आया, ये लगाना है। आइए चलिए उसको भी लगा लेते हैं। तो सबसे पहले हमारा आया था कुतुबुद्दीन ऐबक का स्लेव डायनेस्टी, फिर हमारा क्या आया अलाउद्दीन खिलजी का खिलजी डायनेस्टी या जलालुद्दीन खिलजी का खिलजी डायनेस्टी, फिर आया हमारा lodhi dynasty, उसके बाद क्या आया सैयद डायनेस्टी, ठीक है। सॉरी सर मैंने गड़बड़ लगा दिया है, हाँ सर हाँ सैयद डायनेस्टी, फिर इसके बाद आया आपका lodhi dynasty. तो देखिए फोर सबसे पहले, ठीक है, फिर वन, ठीक है, फिर थ्री, ठीक है, और फिर टू। तो इस हिसाब से ऑप्शन नंबर डी क्या होगा हमारा, सही होगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व कहता है क्या, who among these were not from of slave dynasty, who among these was not from the slave dynasty, कौन नहीं था? तो इब्राहिम लोदी जो थे वो नहीं थे, बाकी सारे क्या थे, स्लेव डायनेस्टी से बिलोंग करते हैं। जो रूलर थे दिल्ली में बारह सौ छः से बारह सौ नब्बे एडी तक, वो फेम्ड हुए किसके द्वारा, स्लेव डायनेस्टी में फेम हुए, ठीक है। कुतुबुद्दीन ऐबक जो थे बारह सौ छः से बारह सौ दस एडी के बीच में, और इल्तुतमिश थे बारह सौ ग्यारह से बारह सौ छत्तीस एडी में, बलबन जो थे बारह सौ छियासठ से बारह सौ छियासी एडी में, ये क्या थे, एक एमिनेंट रूलर थे इस डायनेस्टी के। लेकिन इब्राहिम लोदी जो थे वो किससे रिलेटेड थे, lodhi dynasty से। तो चलिए दोस्तों, हमारा आपका आज, आज कौन कौन सा टॉपिक हमने कर लिया, आपने हमने lodhi dynasty कर लिया, और साथ ही साथ क्या कर लिया हम लोग ने, हम लोग ने lodhi dynasty को कवर कर लिया, और साथ ही साथ हम लोग ने आपका और एक अभी और हम कौन सा डायनेस्टी को कवर किए हैं, कवर आउट किए हैं, वो है, वही भूल गया क्या मैं, <laughs> lodhi dynasty के साथ साथ हम लोग ने TUGHLAQ dynasty को भी क्या हुआ कवर कर लिया पूरी तरीके से। मैं मजाक कर रहा था, मुझे पता था, मैं बस जस्ट फॉर जोक्स अपार्ट। हम लोग ने आज lodhi dynasty कवर कर लिया, TUGHLAQ dynasty को भी पूरे अच्छे से क्या किया, कवर आउट कर लिया है। अगला पार्ट जो है हम लोगों का वो है क्या, अगले चैप्टर में हम लोग मिलेंगे, जो चैप्टर का नाम होगा विजयनगर अंपायर। बहुत ही प्यारा चैप्टर है, ये भी छोटा सा चैप्टर है, इसको अब हम लोग अगले लेक्चर में देखेंगे। और अभी तक का जो आपको पढ़ाया है, आपको क्या समझ में आ रहा है, क्या नहीं आ रहा है, क्या गलतियाँ हो रही हैं, कि आपको किस तरीके से नहीं समझ में आ रहा और किस तरीके से और अच्छा कर सकते हैं, आप मुझे प्लीज़ ज़रूर सजेस्ट कीजिए, कमेंट सेक्शन में बताइए। क्योंकि देखिए आपके कमेंट का मैं बहुत ही ज़्यादा वेट करता हूँ, क्योंकि उससे क्या होता है ना कि मैं तो अपने एंड से सारी चीज़ें बताते चला जा रहा हूँ, क्योंकि देखिए मुझे बैकग्राउंड नॉलेज की क्लियरेंस है, अगर आपको नहीं है तो आप मुझसे पूछो कि सर ये वाला कैसे होगा, सर ये आपने बताया है ये किस तरीके से होगा, तभी जाके चीज़ें क्या होंगी, दिन प्रतिदिन क्या होंगी, क्लियर होंगी और वो क्या होंगी, इफेक्टिव वे से चलेंगी। तो आशा करता हूँ आज का जो लेक्चर है जो मैंने आपको पढ़ाया है दोनों lodhi dynasty और TUGHLAQ dynasty का, आप सभी को पसंद आया होगा। और देखिए दोस्तों, एग्ज़ाम के बारे में बता दूँ, एग्ज़ाम में जैसे ये सारे सवाल जो होते हैं ना, बहुत ही, अब क्या है ना, ये सब बहुत सवाल रिपीटेटिव रिपीटेटिव इन नेचर होते हैं, ठीक है ना। ये सवाल इतने आप रिपीटेटिव आप देख रहे हैं, वो इसलिए देख पा रहे हैं ना क्योंकि एग्जामिनर के पास भी ना, उनके भी तर्कस में ऐसे ही बाढ़ हैं, वो कहीं और से दूसरे जुपिटर से नहीं सवाल बनाएंगे, वो भी सवाल बनाएंगे इन्हीं से। जो थ्योरी कहा है मैंने पढ़ने को, आप वो थ्योरी प्लीज़ पढ़िए और उसके साथ ही साथ आप प्लीज़ mcq की प्रैक्टिस कीजिए। mcq की जितनी प्रैक्टिस करेंगे उससे क्या होगा, सिलेक्शन होने के चांसेस क्या होंगे, उतने ही हाई हो जाएंगे। और मैं चाहता यही हूँ कि आप लोग पूरे तरीके से मन लगा करके इफेक्टिवली पढ़ाई करें। और देखिए जितना नंबर ऑफ़ क्वेश्चन ज़्यादा से ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन जो हैं वो लगाने की कोशिश करें। और कोई भी डाउट हो या कोई भी बात हो वो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछें। आज हो, होप है कि आज का जो आज का जो लेक्चर आप सभी को पसंद आया होगा। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।